Hello friends, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं चना की दाल और पालक। इस तरीके से आप एक बार बना लेंगी तो रोज़ बनाकर खाना पसंद करेंगी। बिल्कुल अलग और नया तरीका है। प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। देखिए, इसके लिए हमने लिया है चने की दाल, जो हमने दो घंटा पहले भिगो कर रखा था। ये बिल्कुल फूल चुकी है, एक दो घंटे में ही फूल जाती है। आप चाहें तो ओवरनाइट भी इसे भिगा कर रख सकते हैं। अगर बनाना हो तो आप पहले से तैयारी कर सकते हैं या तो एक घंटे पहले भी भिगा सकते हैं। अब इसको हमने दो पानी से धो लिया है। फिर इसे हम डालेंगे एक कुकर में और इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, क्योंकि चने की दाल को हमें ऐसे ही रखना है साबुत। देखिए, इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। जैसे कि हम चने की दाल बनाते हैं तो उसमें हम गरम मसाले का भी प्रयोग करते हैं, क्योंकि चने और पालक में मसाले वाली ही दाल ज़्यादा अच्छी लगती है। आप चाहे तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं, लेकिन मसाला थोड़ा सा डाल दें तो और अच्छा होता है। इसमें हम एक से डेढ़ गिलास पानी डालकर इसको हम दो सीटी तक पका लेंगे। चने की दाल वैसे तो तीन चार सीटी में पकती है, लेकिन हम दो सीटी ही पकाएंगे। अब हम ले लेंगे एक कड़ाही, उसमें हम डालेंगे तेल और तड़का में हम डालेंगे अदरक और लहसुन। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज, इसको हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप इसे क्रश करके भी डाल सकते हैं। सभी तड़के को हम अच्छे से पहले भूनेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए, सभी चीज़ों को हल्का सा भून जाने के बाद अब हम लास्ट में प्याज को डालेंगे और इसे भी थोड़ा सा कलर चेंज होने तक इसको भी भून लेंगे। और आप भी इसमें और कुछ भी डाल सकते हैं, जो चीज़ें आपको पसंद हो, जैसे बैगन वगैरह। अब हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ कटे हुए टमाटर। इसे हमने छोटा-छोटा कट किया है ताकि ये जल्दी से गल जाए। इसे भी चलाते हुए हम भूनेंगे। एक से दो मिनट टमाटर को भी भून लेंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इसमें भी हम डाल देंगे थोड़ा सा एक गरम मसाला और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और नमक से क्या होगा कि हमारा जो है टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा एक ही दो मिनट में। आप मसाले अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या तो आपका जितना बनाना हो उसके हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम लेंगे अपना पालक। पालक हमने दो मुट्ठी लिया है, इसको हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसे अच्छे से धोकर पहले से ही रखा था। अब इसमें तड़का हमारा पूरी तरह से पक चुका है। अब हम डाल देंगे पालक। पालक को ही डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और पालक को आपको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना होगा, ये बिल्कुल दो से तीन मिनट में पक के तैयार हो जाएगी। इसको मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे भून लेंगे। थोड़ा सा इसे सॉफ्ट होने के लिए हम इसे ढक देंगे। आप चाहे तो इसे खुला भी पका सकते हैं, लेकिन ढकने से जल्दी हो जाएगा। अब तब तक हमारी ये दाल जो है दो सीटी आ चुकी है। बिल्कुल दाल अभी गली नहीं है, वैसे ही खड़े ही है। देखिए, इसे एक दो मिनट बाद फिर से हम खोल के अच्छे से इसे मिक्स करेंगे ताकि पालक जो है अच्छे से मिल जाए सभी तड़का में। पालछुले से दबाते हुए हम पालक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मैक्स हो जाए। इसके बाद हम इसमें जो हमारी पकी हुई दाल है, आप दाल को चाहे तो कच्ची भी डालकर बना सकते हैं, लेकिन एक दो सीटी पकाने के बाद अगर आप बना रही हैं तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगी। देखिए, इसे पक जाने के बाद अब हमने दाल को भी इसमें डाल दिया है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट हम और पका लेंगे ताकि हमारी dal palak तड़का सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए और थोड़ा गाढ़ा भी हो जाए। देखिए, दो तीन मिनट बाद पकाने के बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें हम लगाएंगे तड़का। तड़के में हमने जीरा और तेल लिया है, थोड़ी सी हींग हमने ली है और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप इसे अपने हिसाब से भी तड़का लगा सकते हैं, लेकिन यही जीरा हींग का तड़का बहुत ही टेस्टी लगेगा। हमारी दाल जो है बिल्कुल पक के हो गई तैयार और इसे बनाना भी बिल्कुल आसान है। थोड़ी सी भी पसंद आई हो हमारी वीडियो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए, इसे हमने दो हरी मिर्ची डालकर इसे सजा दिया है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल के सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, चावल, पराठे किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है, देखने में भी बहुत टेस्टी लग रहा है। एक बार ज़रूर बनाकर देखना इस तरीके से दाल, आपको भी बहुत पसंद आएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।